हेलो रिया, कैसे हैं आप लोग सभी के सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Vision Banking पे। उम्मीद है सभी अपने घर में सेफ होंगे, सुरक्षित होंगे और आप सभी की तैयारी बहुत ही शानदार तरीके से चल रही होगी। एज you all know, हमने एक सीरीज स्टार्ट करी थी फॉर SBI CLERK 2023 prelims examination. मैंने आपको बोला था कि मैं डिफरेंट डिफरेंट टेस्ट सीरीज के मॉक टेस्ट को आपके साथ कवर करके डिस-, डिस्कस कर रहा हूँ कि howtoattemptsbiclerkprelims 2023 examination और howtoattemptsbiclerk2023 mock test जो भी आप सॉल्व कर रहे हो। मैंने एक मॉक टेस्ट आपके साथ टेस्ट सीरीज का टेस्ट बुक का किया था, जिसे मैंने बोला था कि आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करना कि नेक्स्ट मॉक टेस्ट आप कौन सी टेस्ट सीरीज का चाह रहे हो। तो उसमें मोस्टली जो कमेंट्स थे ना, वो मोस्टली बच्चों के ये थे कि भैया गाइडली का कर लो, क्योंकि उसका एक लेवल पे क्वेश्चंस आ रहे हैं इस बार, तो कितना डिफिकल्ट है कितना ईजी है उसी को देखने के लिए ये पूरा का पूरा मॉक टेस्ट आपके साथ कवर कर रहा हूँ। पहला मॉक टेस्ट आप जाओगे sbiclerk 2023 में, अगर आप भी वहाँ पे लॉगिन करोगे तो ये पहला दिख रहा है बिल्कुल ही फ्री है और मेमोरी बेस्ड पेपर ही है, तो इसी को सॉल्व कर रहे होंगे हम भी आपके साथ साथ। यहाँ पे आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो, इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम में, और टेक टेस्ट भी दे सकते हो। वन मोर थिंग, एक और चीज़ आप सब जिनको भी नहीं पता, SBI CLERK अभी 2023 आपके साथ चल रहा है। गाइडली क्या करता है, आपके साथ एक प्राइम बंडल पीडीएफ भी लाता है। अब जैसे ही आपने ये टेस्ट सीरीज देखी ना, तो आप मान लो आप अगर चाह रहे हो कि मैं SBI CLERK की टेस्ट सीरीज परचेज करूँ गाइडली का, तो आप क्या करो, सीधा सीधा जाओ गाइडली का प्राइम बंडल पीडीएफ परचेज कर लो। थोड़ा सा ना देखिए दो सौ ढाई सौ रुपये ज़्यादा मेहनत आपको लगेंगे, और मैं आपको क्रिएटिव्स दिखा रहा हूँ, मतलब 599 का आपको प्राइम बंडल पीडीएफ दिख रहा होगा। इसमें क्या होगा, पूरे साल का मॉक टेस्ट तो फ्री होगा ही होगा, साथ साथ आपके पास जितने भी अपकमिंग एग्जाम्स होंगे अगले एक सालों में, उसके प्रीलिम्स और मेंस का अलग 50 डेज़ का चैलेंज आपको दिखते रहेगा पीडीएफ के फॉर्म में। सो नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके पास प्रैक्टिस करने के लिए, अटेम्प्ट करने के लिए कभी भी कम नहीं पड़ेगा। आपके पास रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप किसी एक एजुकेटर से पढ़ रहे हो तो वो इंडिविजुअल एक टॉपिक का आपको रिसोर्स प्रोवाइड कर पा रहा है। बट आप 599 यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हो तो आपको पूरे एक साल में जितने भी आपके अपकमिंग एग्जाम्स हैं उसके लिए आपको कोई भी कंटेंट के लिए अलग जगह ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Whether it is quant, reasoning, English, current affairs, general awareness, computer section, कोई भी सेक्शन आपको यहाँ से छूट नहीं रहेगा। तो क्रिएटिव्स आपको दिख रहा होगा। और अगर आप कोड यूज़ कर लोगे V B twelve, total five ninety nine का है, और अगर आप कोड यूज़ करोगे वी बी ट्वेल्व तो आपको ये 12% और डिस्काउंट के साथ मिल जाएगा। ठीक है, link is in description box और कमेंट सेक्शन में भी मैं पिन कर दूंगा, तो आप सभी जाके वहाँ पे परचेस कर सकते हैं। और मैं इतना अश्योर कर सकता हूँ कि वो आपको ना कभी कंटेंट की कमी नहीं छोड़ेगा। ठीक है, तो अगर आप कंटेंट की वजह से अगर कहीं पे इधर उधर जा रहे हैं तो फिर definitely you can go with Guidely. ठीक है, फिलहाल इस मॉक टेस्ट में देखते हैं कि क्या लेवल था, किस लेवल पे रखा गया गाइडली के मॉक टेस्ट को। बहुत सारे बच्चों ने बोला कि भैया बहुत डिफिकल्ट आ रहे हैं, बहुत डिफिकल्ट आ रहे हैं। लेट्स देखते हैं कि क्या है, लेट्स सी। एक और चीज़, अगर आपको लगता है ना कि पेपर डिफिकल्ट आ रहा है तो वो सबके लिए आता है। कभी कभी आपने ऐसा देखा क्या कि मान लो मैं सेक्शनल कट ऑफ की, सेक्शनल स्कोर की बात करूँ, अगर आपने क्वांट का पेपर लगाया और आपने 28 अटेम्प्ट की केवल, आपका स्कोर आपको दिखेगा लेस देन 50, मतलब आपका जो रैंक होगा ना वो लेस देन 50 होगा। और कभी कभी क्या होता है कि मैं थर्टी, हम अब 32 भी अटेम्प्ट करते हैं ना, 32 हमारे नंबर भी आते हैं ना, तो वो भी मोर देन 100 हमारा रैंक चला जाता है। रीज़न, जो 28 वाला मॉक टेस्ट था वो कहीं ना कहीं डिफिकल्ट था और सबके लिए था, उसमें सबके मार्क्स धीरे धीरे कम हुए, तो आपके भी कम हुए।
ठीक है, क्योंकि आपका कॉन्सेप्ट अच्छा था तो आपने पचास, मतलब आप टॉप फिफ्टी में आ गए। थर्टी टू में क्या होता है, पेपर ईजी होता है, हर कोई अटेम्प्ट करता है, फिर वहाँ पे टाइम भी मैटर करता है कि किसने कितने अटेम्प्ट किए, ठीक है, तो ये होता है। तो पेपर दे, ये नहीं कि डिफिकल्ट आ रहा है ईजी आ रहा है, डिफिकल्ट आ रहा है सबके लिए आ रहा है, ईजी आ रहा है सबके लिए आ रहा है, ठीक है। चलो इस मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करते हैं। पहले क्या करना है, आपको भी पेन पेपर लेके साथ में बैठना है, आप भी अटेम्प्ट करना है क्वेश्चन को मेरे साथ साथ। हो सकता है कि किसी क्वेश्चन में आपका टाइम मेरे क्वेश्चन से ज़्यादा, जितना टाइम मैं ले रहा हूँ क्वेश्चन को सॉल्व करने में उससे ज़्यादा आपका लग रहा है, तो डेफिनेटली आप वहाँ पे उस पर्टिकुलर क्वेश्चन का अप्रोच सीखने की कोशिश करेंगे। अगर कोई ऐसा क्वेश्चन है जिसमें आपका टाइम मेरे टाइम से ऑलरेडी कम है, तो आपको फिर मेरे अप्रोच सीखने की ज़रूरत नहीं है, आप ऑलरेडी उस क्वेश्चन के लिए परफेक्ट अप्रोच के साथ तैयारी कर रहे हो, आप एग्जामिनेशन तक भी उसी को कंटिन्यू करोगे, ठीक है। चलो यहाँ पे पहला मॉक टेस्ट था, मैं इसको यहाँ पे टेक टेस्ट कर रहा हूँ और यहाँ पे आप आ जाओगे इधर, जैसे ही पेज ओपन करोगे नेक्स्ट लैंग्वेज चूज़ करना पड़ेगा, इंग्लिश कर लिया यहाँ से और I am ready to begin कर लेते हैं। चलो पहला सेक्शन रीजनिंग का है और हम रीजनिंग का अटेम्प्ट नहीं करेंगे, केवल और केवल क्वांट का पेपर अटेम्प्ट कर रहे होंगे। तो मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पे शिफ्ट करता हूँ, सबमिट सेक्शन कर देता हूँ यहाँ से, क्वांट से स्टार्ट करेंगे साथ साथ। चलो पहला ही क्वेश्चन दिख गया अर्थमेटिक पे, नहीं बनाएंगे, कहाँ तक अर्थमेटिक है वो देख लेते हैं। अच्छा डी ए आ गया, डी ए को मार्क फॉर रिव्यू करके चलेंगे, पहले सिंप्लीफिकेशन पे जाएंगे, जहाँ पे भी मिल जाएगा वहीं से। देखो ये थर्टी वन बीस मतलब ग्यारह, ग्यारह माइनस पैंतीस चौबीस, चौबीस प्लस का सोलह चालीस, चालीस मतलब चार सौ, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, चालीस और चौबीस चौंसठ, आठ का स्क्वायर, चार सौ कहाँ से कर रहा था मैं, पच्चीस परसेंट छः सौ, छः सौ में से एक सौ बानवे माइनस करूँगा तो चार सौ, चार सौ प्लस का आठ चार सौ आठ, चार सौ आठ तीन सौ अठहत्तर, तीस का स्क्वायर नौ सौ, सात है उन्नीस बीस, तीन सौ अस्सी, तीन सौ अस्सी माइनस का सत्तर, सत्तर और ये कितना है पंद्रह, एक सौ पचास में से सत्तर माइनस करूँगा तो अस्सी। इधर क्या है थ्री वन, ठीक है, तीन में से दो गया माइनस कम किया तो एक, सबको एलसीएम बारह में लेके आ जाओ, प्लस का वन माइनस का चार माइनस का दो और ये प्लस का पाँच हो जाएगा, तो चार दो छः पाँच एक छः कट ही जाएगा, मतलब सीधा सीधा वन बच जाएगा आपके पास। क्या बोल रहे हैं, चार को पैंतीस, पैंतीस पंद्रह नौ एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस प्लस का पैंतीस एक सौ सत्तर, चौंतीस, एक सौ सत्तर, चौंतीस का पाँच गुना पाँच का पाँच गुना एक सौ पच्चीस। कैलकुलेशन तो ओरली करना पड़ेगा कुछ, अब हर पेज हर क्वेश्चन के लिए पेन पेपर नहीं यूज़ कर सकते। पंद्रह का बारह गुना एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी और ये कितना पैंतीस का चालीस गुना एक सौ चालीस, एक सौ चालीस प्लस का एक सौ अस्सी, तीन सौ बीस, तीन सौ बीस में से कितना है तेरह सत्ते इक्यानवे नब्बे, तो दो सौ पचास, अट्ठाईस और ये कितना है चौबीस, तीन अट्ठे चौबीस, अट्ठाईस और आठ छत्तीस, छत्तीस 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 और ये कितना है चालीस, चार मतलब चार का क्यूब चौंसठ, फाइव बाई सोलह सोलह सोलह, एक काम करो सबका एलसीएम बारह बत्तीस कर दे। तो अगर ये मैं बत्तीस करूँगा तो ये दस माइनस का चार माइनस का तीन, और इधर क्या बच जाएगा तीन, सॉरी सॉरी तीन दूनी छः हो जाएगा, चार अट्ठे बत्तीस हो जाएगा, और प्लस में एक्स मान लेता हूँ। देखो चार तीन सात प्लस का तीन चाहिए, छः प्लस एक्स माइनस का तीन मतलब आठ तीन ग्यारह, छः पाँच ग्यारह माइनस का आठ तीन कितना है, पंद्रह का सात गुना एक सौ पाँच होता है, ये पंद्रह है, दो सौ दस में से सौ माइनस करूंगा तो एक सौ दस और एक सौ दस, अगर मुझे रूट से बाहर पंद्रह निकालना है तो दो सौ पच्चीस चाहिए, किसका दस परसेंट एक सौ पंद्रह चाहिए तो ग्यारह सौ पचास का, छूट गया क्या? अच्छा बारह तिया छत्तीस, पाँच पच्चीस चौका साठ, एक सौ तीस, एक सौ दस, बीस चाहिए चार सौ, पचहत्तर परसेंट ऑफ चार चार सौ चालीस करूँगा तो तीस, तीस पचास चौका दो सौ सौ, चालीस साठ, पाँच दो सात रूट तीन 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 चौदह एक सौ चालीस बीस सत्तर एक सौ चालीस बीस, क्या है यहाँ पे प्लस का तीन दिखेगा, तीन प्लस दो माइनस का चार प्लस का दो, तीन दो पाँच दो सात में से चार गया तीन, कितना है पच्चीस सोलह, पाँच बाई चार ग्यारह पचपन पचपन एक सौ पचपन प्लस का पैंतीस एक सौ नब्बे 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 चालीस डेढ़ सौ, एक सौ नब्बे में से चालीस गया डेढ़ सौ, फिर क्या पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, एक सौ बीस पैंतीस चौका एक सौ चालीस, दो सौ साठ, दो सौ साठ में से पचास माइनस कर तो दो सौ दस। सिंप्लीफिकेशन तो बहुत ईजी थे यार, ठीक है। क्या बोल रहा है, A can do a piece of work in twenty four, B करेगा अठारह में, चौबीस में करेगा, अठारह में करेगा, ए और बी है, एलसीएम कितना हो जाएगा बहत्तर, चौबीस दिया बहत्तर, अठारह का चार गुना बहत्तर। A started the work alone and four days B join. अच्छा बारह यूनिट काम किया होगा चार दिन में तो साठ बच गया। Find in how many days whole work भी कंप्लीट, चार तीन सात, सात अट्ठे छप्पन, चार बाई सात, आठ होल चार बाई सात प्लस का चार, बारह होल चार बाई सात। A started a business initially चौदह हज़ार, after Z months B joined him with initial investment पर इक्कीस हज़ार, दो रेशियो तीन का investment, at the end of the year they started the they share the profit equally. अच्छा मैं बोल सकता हूँ कि दो रेशियो तीन में ये पूरे बारह महीने के लिए लगा था चौबीस यूनिट है, तो कहीं ना कहीं इसको भी तो प्रॉफिट चौबीस ही मिल रहा है, तीन अट्ठे चौबीस मतलब चार महीने के बाद जुड़ा। Find the value of two Z plus eight, two Z चार दूनी आठ प्लस का आठ सोलह। Raima is fourteen years elder than Riya, twelve years ago the ratio of ages of Raima and Riya is two ratio one, ठीक है, मतलब चौदह दूनी अट्ठाईस प्लस का चौदह बारह साल पहले, प्रेजेंट एज ऑफ रिया चौदह प्लस का बारह छब्बीस। मार्केट प्राइस ऑफ टीवी चौबीस सौ, ठीक है, shopkeeper sold it two successive discount twenty percent and Z plus ten percent and rupees चौदह सौ चालीस। अगर पहला डिस्काउंट बीस परसेंट बिका तो मतलब अस्सी परसेंट बिका होगा, चौबीस का आठ गुना एक सौ बानवे, उन्नीस सौ बीस में पहला डिस्काउंट के बाद बच गया, टोटल चौदह सौ चालीस में बेचा, कितने का डिस्काउंट हुआ देखिए यार, बारह में से चार गया आठ, अठारह में से चार गया चार सौ अस्सी का डिस्काउंट है, उन्नीस सौ बयासी, चार दूनी आठ, वन, वन बाई फोर है, मतलब पच्चीस परसेंट है। Value of Z is twenty five percent, value of Z, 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 Z plus ten percent, मतलब जेड की वैल्यू पंद्रह ही परसेंट होगी ना यार। पी इन्वेस्टेड एक्स अठारह परसेंट पाँच years, Y twelve percent for five years, simple interest earn X is चार सौ पचास more than Y. Okay, investment done by अठारह परसेंट पंद्रह सौ लेस देन दैट इन्वेस्टमेंट बारह। एक तो नब्बे परसेंट जाएगा, एक साठ परसेंट जाएगा, नब्बे परसेंट साठ परसेंट। रुको यार, छोड़ो इसे, अभी टाइम मत दो इस पर। एक काम करता हूँ मैं पहले डी ए बनाता हूँ, फिर आऊँगा रॉन्ग नंबर से लीजिए, अगर मिसिंग रहता तो बना भी लेता। क्या बोल रहा है, the given table chart show the total number of patients admitted in three different ABC, ठीक है। If the total number of patients admitted in hospital B in January is equal to 80% of the total number of patients admitted in hospital C in March, C in March का 80%, आठ जीरो जीरो कट गया, आठ पंचे चालीस, आठ सत्ते छप्पन, चार सात आठ सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस प्लस का छः एक सौ बयालीस, चौदह हज़ार दो सौ हो जाएगा। Admitted in hospital C in March, then find the average number of patient admitted in hospital B in January and May. B in January, B in January और मई पच्चीस सौ, पाँच दो सात, चौदह दो सोलह, मतलब सोलह हज़ार दो अट्ठे सोलह, दो तीन छः, आठ तीन पाँच जीरो, आठ तीन पाँच zero. Total number patient admitted in hospital B in March, B in March, ठीक है, ये B in March is what percentage more than total number of patient admitted in hospital C in May, C in May मतलब पचहत्तर सौ से कितना ज़्यादा, नौ हज़ार ज़्यादा, पचहत्तर सौ प्लस पंद्रह सौ, बीस परसेंट, एक सौ बीस परसेंट ज़्यादा हो जाएगा। Out of the total number of patient admitted in hospital A and C, 20% and 40% patients are discharged. Find the total number of patient admitted in hospital A and C may be may are discharged. अच्छा, इसका बीस परसेंट, दो पंचे दस, दो सत्ते चौदह, एक पंद्रह, दो बारह एक तेरह, तेरह सौ पचास यहाँ से आ गया। और पचहत्तर सौ का चालीस परसेंट करूँगा तो तीन हज़ार, तीन हज़ार प्लस तेरह सौ पचास, तिरालीस सौ पचास, option number B. In April the total number of patient admitted in hospital D is three by fifth of total number of patient admitted in hospital C in that March. April में देखो कितना है, तेरह हज़ार, पाँच यूनिट के बराबर अगर तेरह हज़ार है तो एक यूनिट के बराबर छब्बीस सौ, तीन यूनिट के बराबर अठहत्तर सौ। डी में कितना था, अठहत्तर सौ। And, and the ratio of number of male to female patients admitted in hospital D is eight ratio पाँच, आठ रेशियो पाँच, आठ पाँच तेरह, तेरह यूनिट के बराबर अठहत्तर सौ, एक के बराबर छः सौ, अड़तालीस सौ और तीन हज़ार आ जाएगा। पूछ क्या रहा है, find the number of male patient admitted in hospital D, D में कितने हो जाएंगे, अड़तालीस सौ। देखो थोड़ा सा टाइम लग जाता है क्योंकि मुझे बार बार ना स्विच करना पड़ता है कर्सर को पेन से, पेन को कर्सर से। तो find the ratio of total number of patient admitted in hospital B in April, B in April चौदह दो सौ पचास को मैं चौदह सौ पच्चीस कंसिडर कर रहा हूँ। And, uh, number of patient admitted in hospital A in May, A in May मतलब छः सौ पचहत्तर। करना क्या था, करना पिछहत्तर, पच्चीस उड़ा दो, पच्चीस दूनी पचास, सत्रह बच गया, पच्चीस का सात गुना पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, सत्रह बच गया, पच्चीस का सात गुना सात पाँच बारह, सात दोनों तीन से उड़ा दो, तीन उन्नीस और तीन नौ, उन्नीस रेशो नौ।
ठीक है, मतलब देखो दस मिनट के अंदर चौबीस पच्चीस क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं यार, ऐसा नहीं कि नहीं बन सकता, ईजी डिफिकल्ट बात की बात है, बट अब क्या क्या छूट गया मेरा, अच्छा मेन तो छूटा ही हुआ है अभी, अभी तो ये टाइम खाएगा। कितना देखो एक सौ तिरसठ प्लस का सात सत्तर प्लस का सात हो रहा है, तैंतालीस सात पचास माइनस का सत्ताईस हो रहा है, तिरालीस प्लस का पैंतालीस अड़तालीस हो रहा है, अठासी हो रहा है, बारह सॉरी सॉरी पच्चीस पच्चीस आठ में से पाँच गया तीन, आठ में से तिरसठ माइनस का तिरसठ हो रहा है, पच्चीस पच्चीस पिछहत्तर छः इक्यासी प्लस का एटी वन हो रहा है, सात सत्तर, अच्छा नौ का तीन गुना नौ का, अच्छा ये पैंतालीस है कि अड़तालीस है, तिरालीस अट्ठासी, अच्छा पैंतालीस ही जाएगा, नौ का तीन गुना पाँच गुना सात गुना, मतलब नौ का नौ गुना होना चाहिए, एक सौ तिरसठ नहीं होना चाहिए, फिर एक सौ इकसठ होना चाहिए। चलो नेक्स्ट, ग्यारह छब्बीस चौवन एक सौ आठ, डिफरेंस भी होगा। <clears throat> ग्यारह प्लस का पंद्रह छब्बीस, छब्बीस प्लस का अट्ठाईस चौवन, चौवन प्लस का चौवन एक सौ आठ, एक सौ आठ मतलब बानवे, सॉरी सॉरी एक सौ आठ और दो सौ एक है ना, बानवे प्लस एक तिरानवे सही था, दो सौ एक प्लस मतलब एक सौ उनचास जा रहा हूँ मैं, और तीन सौ पचास प्लस का दो सौ छः, पंद्रह प्लस का तेरह अट्ठाईस जा रहा हूँ, अट्ठाईस प्लस का छब्बीस चौवन जा रहा हूँ, चौबीस प्लस का चौबीस सॉरी फिफ्टी फोर नौ तिरसठ उनचालीस, अच्छा तेरह दूना छब्बीस तेरह तीन उनचालीस, तेरह चौका बावन करके चेक करता हूँ, है क्या तिरानवे सात नहीं नहीं छप्पन है, करके देखता हूँ, तेरह चौका बावन तेरह पंचा पैंसठ करके देखता हूँ। अगर मैं बावन करूँगा तो तीन दो पाँच नौ पाँच चौदह, तीन दो पाँच और नौ पाँच चौदह, एक सौ पैंतालीस, और एक सौ पैंतालीस अगर मैं यहाँ पे करूँगा तो डेफिनेटली तीन सौ पचास गलत है, तीन सौ पचास पे ही था ना, एक सेकेंड एक सेकेंड, तीन सौ पचास, दो सौ एक और एक सौ उनचास, हाँ तीन सौ पचास पे ही था। इसमें क्या है पैंतीस सौ तैंतीस सौ सत्तर इकतीस सौ उनसठ अट्ठाईस सौ सोलह तेरह सौ, डिफरेंस कैलकुलेट करना जरा, एक सौ तीस का डिफरेंस नज़र आ रहा है, ठीक है, सत्तर दस में से नौ गया एक, छः में से पाँच गया एक, तैंतीस में से गया दो सौ ग्यारह बच रहा है, ठीक है माइनस ही हो रहा है, नौ में से छः गया तीन, पाँच में से एक गया चार, इकतीस में से मतलब तीन सौ तिरालीस माइनस का हो रहा है, ठीक है, छः में से चार गया दो, ग्यारह में से एक पाँच, पाँच सौ बारह हो रहा है, ठीक है, चौदह में से पाँच गया नौ, नौ में सात गया दो और सात, सात सौ उनतीस हो रहा है। क्या ये सात का आठ का नौ का तो छः और पाँच होना चाहिए, एक सौ पच्चीस नहीं होना चाहिए। पैंतीस सौ में अगर मैं एक सौ पच्चीस माइनस करूँगा तो सोलह करेक्ट, तीन तैंतीस सौ सत्तर गलत, अरे क्या हो रहा है, चौदह सौ, चौदह सौ दो, चौदह सौ आठ, चौदह सौ बीस, डिफरेंस ये तो और भी आसान होगा। कितने का डिफरेंस, दो, दो प्लस छः आठ, आठ प्लस का बारह बीस, बीस प्लस का बीस चालीस, चालीस प्लस का दस पचास, पचास प्लस का बारह बासठ, ठीक है, दो चार छः, छः छः बारह, बारह आठ बीस, और मुझे लग रहा था कि यहीं पे कुछ लोचा है क्योंकि बीस बढ़ रहा था अचानक से दस कैसे हो गया, तो बीस प्लस का दस तीस कर लेता हूँ, तो ये तीस बनेगा और तीस प्लस का बारह बयालीस बनेगा, तो बयालीस, तो दस का डिफरेंस का तो चौदह सौ चौदह मतलब यहाँ पे ऐड कर दो, चौदह सौ पचास, चौदह सौ पचास ही था नहीं, अरे चौदह सौ पचास गलत। सात पॉइंट दो बारह, सात पॉइंट दो बारह तीस साठ, सात पॉइंट दो बारह तीस साठ, बारह दूनी चौबीस छः तीस, टू पॉइंट फाइव ठीक है, तीस दूनी साठ ये भी सही है, साठ का ये गलत है, नहीं बनेगा, सात दूनी चौदह ये नहीं बनेगा। एक हज़ार को दस से डिवाइड किया तो हज़ार, सॉरी दस हज़ार को दस से डिवाइड किया हज़ार, हज़ार को पाँच से डिवाइड किया तो दो सौ, दो सौ को कितना, ये तो और गलत हो गया, दस पाँच छः नहीं आ रहा, डिफरेंस पे बनेगा नहीं, टू पॉइंट फाइव नहीं बन रहा, रुक जाओ यार इसको बाद में करेंगे अटैम्प्ट, है ना, ईगो पे नहीं लेते, पता चला सारा क्वेश्चन आते, ब-, ऐसे भी क्वेश्चन मिस हो गए जो बनने चाहिए थे। चलो इधर देखो, the perimeter of a rectangle is three hundred percent more than perimeter of a square, side is twenty metre. अच्छा साइड अगर ट्वेंटी है तो अस्सी है, अस्सी के तीन सौ परसेंट ज़्यादा मतलब दो सौ चालीस ज़्यादा तीन सौ बीस हो जाएगा, ये पेरीमीटर है। If the length of the rectangle is चार सौ percent more than the side of square, okay अगर ये पेरीमीटर है तो लेंथ प्लस विड्थ की वैल्यू एक सौ साठ है, चार सौ परसेंट मोर देन क्या है साइड ऑफ स्क्वायर है मतलब पाँच सौ, मतलब हाँ सौ क्या हो जाएगा लेंथ हो जाएगा और साठ क्या हो जाएगा विड्थ हो जाएगा। Square then the area of square is what percent of area of rectangle. Area of square कितना है चार सौ और एरिया ऑफ रेक्टेंगल कितना है छः सौ, छः हज़ार सॉरी, डबल जीरो से डबल जीरो कटेगा एक जीरो मतलब टू बाई थ्री मतलब sixty six point six six percent होता है, और एक मतलब six point six six percent करके देखो क्या आप कहीं पे six point six six, six point six six percent, ठीक है। फिर क्या है, इस one sixty metre long train crosses a person walking at twelve kilometre per hour in opposite direction in sixteen minute second. Okay अगर सोलह सेकंड में जा रहा है तो मतलब पर्सन कितना है बारह है, ट्रेन की मान लेते हैं टी है और किलोमीटर पर आवर में तो पाँच बाई अठारह से मल्टीप्लाई करके एक सौ साठ को दस सोलह सेकंड में क्रॉस करेगा तो, तो, तो ये अठारह भाई, तो दस अठारह दिन एक सौ अस्सी, पाँच टी और बारह पंचे साठ, एक सौ अस्सी में से एक सौ बीस गया तो सॉरी एक सौ बारह पंचे साठ, एक सौ बीस टी के बराबर चौबीस आ जाएगा क्या, तो ट्रेन की लेंथ स्पीड कितनी है चौबीस। The same train crosses another person walking in same direction in first twenty second. Okay अब जब सेम जाएगा तो मान लो चौबीस प्लस पर्सन की जो भी है मान लेता हूँ अठारह बाई पाँच से इसको भी करना पड़ेगा पाँच बाई अठारह से। इस बार क्या कर रहा है बीस अट्ठे एक सौ साठ, आठ मिनट में, अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस और चौबीस पंचे एक सौ बीस पी पाँच, तो एक सौ बीस एक सौ चौवालीस का डिफरेंस चौबीस का, पाँच पी के बराबर अगर चौबीस है तो पी के बराबर फोर पॉइंट एट है। A boat cover 48 kilometer upstream in 4 hour Monday and speed of boat in still water is 20% less than downstream speed of boat. If the Tuesday speed of stream is 1.5 then Monday and speed of boat still is reduced by 25%, then the time taken by boat to cover, uh, रुक जाओ यार इसको देखेंगे बाद में। Sum of square of three consecutive numbers is 1085. Find the अच्छा तीन कंसेक्यूटिव नंबर का यूनिट प्लेस पे पाँच चाहिए और तीन कंसेक्यूटिव का कर तो सकता हूँ एक्स से भी, लेकिन मैं अगर एक बार रिस्क लेके देखूँ पंद्रह सोलह सत्रह, पंद्रह सोलह सत्रह, पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस, सोलह सोलह दो सौ छप्पन, सत्रह सत्रह दो सौ नवासी, तीन सौ भी नहीं जा रहा मतलब नौ सौ नहीं पड़ेगा। सोलह सत्रह अठारह, सोलह का सत्रह अठारह, सोलह छः, सोलह का छः छत्तीस नौ, पंद्रह नहीं बनेगा, सत्रह अठारह मिनट यूनिट लीजली नहीं बनेगा, सत्रह अठारह उन्नीस, सात सत्ते उन्नीस, अठ अठी चौंसठ और एक नौ चार तेरह एक चौदह नहीं बनेगा, अठारह उन्नीस बीस चार एक जीरो बन जाएगा करेक्ट। जरा अठारह उन्नीस बीस का देखना, तीन सौ चौबीस, तीन सौ इकसठ और चार सौ चौंसठ, एक चौ इक्कीस, सॉरी इकसठ और चौबीस, पचासी, तीन तीन छः चार दस करेक्ट है। पूछ क्या रहा है, find the sum of square of three first and third number, अठारह प्लस का बीस अड़तीस। Pump A and B can fill seventy two and forty hours, ठीक है, सेवेंटी टू में कर रहा है, बी कर रहा है फोर्टी एट आवर्स में, और pump C can empty twenty five percent tank twenty five, अच्छा एम्प्टी कर रहा है नेगेटिव फाइव, मतलब ये बहत्तर मिनट में करेगा खाली, क्यों पच्चीस परसेंट कर रहा है तो पच्चीस का चार गुना से अठारह का चार गुना बहत्तर, एफिशिएंसी ऑफ द टैंक कितना हो जाएगा वन फोर्टी फोर, बहत्तर दूनी एक सौ चौवालीस, अड़तालीस दिया एक सौ चौवालीस, बहत्तर दूनी एक सौ चौवालीस। ये pump and B open simultaneously and pump pipe C open when tank is half, अच्छा फिल्ड हाफ, तो तीन दो पाँच यूनिट से भरेगा बहत्तर को, तो बहत्तर को भरेगा तो चौदह पॉइंट चार यूनिट में तो भर जाएगा, ठीक है। अब क्या बोला, तीनों खोल दिया, तीन दो पाँच में से दो गया तीन, बहत्तर जाएगा तो तीन चौबीस, तो चौबीस प्लस चौदह पॉइंट चार अड़तीस पॉइंट चार, ठीक है। अब कौन कौन सा क्वेश्चन रह रहा था, एक तो ये वाला देख लेता हूँ। A boat covers 48 kilometre four hours in Monday, ठीक है, मतलब मैं बोल सकता हूँ कि अप, अपस्ट्रीम की स्पीड कितनी है, बारह किलोमीटर पर आवर है। Speed of boat in still water is twenty percent less than downstream speed of boat. अच्छा, मतलब अगर मैं स्पीड ऑफ बोट कितना है चार बाई पाँच मान लेता हूँ, किसका बी प्लस सी का, तो पाँच बी और चार बी, चार सी, तो मैं बोल सकता हूँ कि B equals to four C है, और बी इक्वल्स टू अगर फोर सी है तो मेरे को बताना ये क्या होता है, बी माइनस सी तो होता है, तो थ्री सी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, बारह सी के बराबर चार, तो सी के बराबर अगर चार है, सी के बराबर अगर चार है तो बी के बराबर सोलह। यहाँ से ये मिल गया कि सी मेरा करंट चार है, बोट सोलह है, ठीक है। अब ट्यूसडे को क्या बोल रहा है कि स्पीड बढ़ गई स्ट्रीम की, मतलब चार जो था वो करंट छः हो गया और बोट कितना हो गया, सोलह से कितना हो गया, रिड्यूस ट्वेंटी फाइव परसेंट, मतलब बारह, सॉरी हाँ बारह, चार चार आठ चार बारह चार, हाँ बारह हो गया। पूछ रहे हैं तो time taken by boat to cover thirty six kilometre up stream, thirty six kilometre जाएगा, बारह प्लस छः अठारह, दो घंटे, सॉरी सॉरी छः घंटे में, और बारह छः अठारह तीन घंटे में, तो छः प्लस तीन टोटल टाइम पूछ रहे हैं नौ घंटे का। थर्टी थ्री क्वेश्चन बन गए, दो क्वेश्चन कौन सा रह रहा है, अच्छा पैंसठ, पी इन्वेस्टेड, अच्छा एक्स प्लस वाई डायरेक्ट तो बनेगा नहीं है, और क्योंकि साठ नब्बे तीस परसेंट के बराबर पंद्रह सौ है, एक्स और वाई से करके देखो, देखो एक इक्वेशन तो पता है कि मुझे वाई माइनस एक्स की वैल्यू कितना गिवन है, पंद्रह सौ गिवन है, वाई माइनस एक्स के बराबर पंद्रह सौ गिवन है। क्या दूसरा इक्वेशन बना सकता हूँ मैं? अगर मैं देखूँ तो ये नाइन नब्बे परसेंट यहाँ से बनेगा, नब्बे परसेंट और ये साठ परसेंट देगा, तो क्या मैं नौ बाई दस और छः बाई दस का डिफरेंस मतलब पैंतालीस सौ है, तो क्या मैं बोल सकता हूँ कि नाइन एक्स माइनस छः वाई बराबर पैंतालीस सौ है। तीन कॉमन ले लो, x minus sorry sorry x minus two y बराबर पंद्रह सौ है, और इसी इक्वेशन को ना बराबर कर लो, दो से गुना करके लिखो, माइनस का टू एक्स प्लस का टू वाई इक्वल्स टू तीन हज़ार, कर दो ऐड, कैंसिल, एक्स के बराबर पैंतालीस सौ मिल गया, एक्स के बराबर पैंतालीस सौ तो वाई के बराबर छः सौ, छः हज़ार पंद्रह सौ था, तो पैंतालीस सौ प्लस का छः हज़ार, दस हज़ार पाँच सौ चेक करो किधर है, दस हज़ार पाँच सौ, ग्यारह हज़ार पाँच सौ, नौ एक्स माइनस छः बाई पैंतालीस सौ, एक्स माइनस टू वाई पंद्रह सौ किया, तीन कॉमन लिया तो दो दो नीचे two x minus two y पैंतालीस सौ, सही है यार, दस हज़ार पाँच सौ। कन्फ्यूज़न होता है ऐसे क्वेश्चन में, फिर जब इक्वेशन बना के बनाओ और फिर लगे ना एक क्वेश्चन क्या छूट रहा है अब, इसका लॉजिक क्या है। देखो टाइम था ना, स्पीड मैच में मैंने कर लिया तो उस क्वेश्चन को एक्स से कर लिया, नहीं अगर होता तो फिर शायद मेरे से भी नहीं बनता वो क्वेश्चन अटेम्प्ट होता। सेवन पॉइंट टू बारह तीस, बारह दूनी चौबीस, बारह तीस नहीं बनेगा यार ये क्वेश्चन, पता नहीं क्यों नहीं हिट कर रहा है। अगर आप लोगों में से किसी का हिट करे तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि इसका लॉजिक क्या है। तो वैसे आंसर तो देखेंगे ही अपन अभी। सात दूनी चौदह, यहाँ पे दिख रहा है दस, दस से करूँगा तो सौ, सौ से साठ नहीं बनेगा, फिर साठ से तीस बन रहा है। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड रुकना जरा, अगर चलो कोई नहीं, चलो मैं इंग्लिश तो अटेम्प्ट नहीं करूँगा, सबमिट करता हूँ, देखता हूँ क्या स्कोर रहा है ओवरऑल का। थर्टी फोर अटेम्प्ट टू है, लेट्स सी क्या है मेरे यहाँ पे आपको दिख रहा है थर्टी फोर ही हमने अटेम्प्ट किया था, थर्टी फोर ही से एक बार मैं सॉल्यूशन में देख लेता हूँ कि उसका लॉजिक भी मेरे को देखना है कि क्या ही था, क्या क्या हो रहा है यार।
न्यूमेरिकल एबिलिटी देखो सारे के सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट हुए। एक जो क्वेश्चन मिस हो रहा था मैं एक बार उसका लॉजिक देखना चाहूँगा, क्या था? Multiplied by one minus ten multiplied by two minus ten multiplied by three minus ten multi, अरे यार इतना, इतना लंबा चौड़ा लॉजिक नहीं करता है एग्जाम में। पता नहीं 4.9% लोगों का सही, बहुत बढ़िया, बट इत, मेरे को तो नहीं किया, और इतना डिफ-, इतना जाके कॉम्प्लिकेटेड आपको हिट भी नहीं करेगा, ठीक है। एक बार कमेंट सेक्शन में मुझे आप सभी के सभी बताएंगे कि आपका कितना स्कोर गया इस मॉक टेस्ट में, और नेक्स्ट आप कौन से टेस्ट सीरीज का चाहते हो कि मैं मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करूँ। सो कमेंट सेक्शन में एक बार ज़रूर उसको भी पिन कर देना, ठीक है। बहुत सारे बच्चे ये भी बोलते हैं कि भैया रीजनिंग का करवाओ, बट मैं रीजनिंग का इसलिए नहीं करवाता क्योंकि मुझे लगता है कि मेरी रीजनिंग बहुत ज़्यादा ही स्लो है, तो मेरे इससे ज़्यादा बेहतर तो आप सभी की होगी। दैट्स द रीज़न मैं आपको रीजनिंग का मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करके नहीं बताता हूँ। स्टिल अगर आप चाहोगे कि मैं जिस अप्रोच के साथ रीजनिंग अटेम्प्ट करता हूँ, अगर आप लोग जज नहीं करोगे कि भैया ये तो आपका हर, हर ही अप्रोच स्लो है, आप पजल भी स्लो से बना रहे हो, सिलॉक्स भी कर रहे हो स्लो से, मैं कंसिडर करता हूँ कि मेरा रीजनिंग बहुत स्लो है, बट मैं 35 तक पहुँच जाता हूँ, 30-35 के बीच में कहीं ना कहीं पहुँच जाता हूँ। तो अगर आप चाहते हो कि मैं रीजनिंग का भी करूँ तो एक बार मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करना, मैं आपको रीजनिंग का भी एक मॉक टेस्ट करवा दूंगा, ठीक है। साथ साथ जो भी स्टूडेंट गाइडली का प्राइम बंडल पीडीएफ परचेस करना चाहते हैं, यहाँ पे क्रिएटिव्स लगी हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, कमेंट सेक्शन में मैं पिन कर दूंगा। जाओ, अभी ऑफर है आपके पास, वी बी ट्वेल्व कोड यूज़ करोगे तो five percent, sorry, twelve percent का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आई तो एक प्यारा सा लाइक करके चैनल पे अगर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। See you in the next session, till then take care, bye bye, thank you, keep practicing more and more and all the best for your upcoming examination.